तिरसिंग रावत ने बुधवार को शाम उत्रखन के नए सीएम के रूप में शपत ग्रहन की है राजपल बेबी रानी मौर्ये ने राजभवन से उन्हें शपत दिलवाई फिलहाल नई सरकार में किसी मंत्री ने शपत नहीं ली है इससे पहले बाजपा विधायक दल की बैठक में उन्हें नया नेता चुना गया बैठक में चतिसगर की पूर्वे मुख्य मंत्री और उत्रखन के प्रभाली रमन सेंग रमेश पोख्रियाल के अलावा कारिवाहक मुख्य मंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत प्रदेश अद्यक्ष बैशी दर्भगत तुशित कुमार कौतम यश्पाल आरिय रेखा आरिय समेत उत्रखन के भाजपा की तमाम सालसत और विधायक मौजुद थे तीरत का परिवार भी शपत ग्रण समारों में शामिक था उत्रखन के मुख्य मंत्री तीरत सिंग रावत गाव की पग्टंडी से ऐसे ही सीम की कुर्सी तक नहीं पहुचे यहां तक पहुचने के लिए उन्होंने काफी संगर्श किया अगर बात करें संद 2019 के लोगसफ़ चुनाव में तो तीरत ने गड़वाल संसद्य सीट से संसद्य राश्रीती में पहला कदम रखा था पॉड़ी गड़वाल सीट पर भाजपा प्रिट्याशी तीरत सेंग रावत ने जीत दर्श की थे उन्होंने कॉंग्रेस प्रित्याशी मनीश खन्रूडी को हराया था गाउ की पक्डंडी से शुरू हुआ उनका ये सफर धैरी, सैंशिल्टा, कर्मिट कार्यकर्ता की उनकी छवी को और मस्बूत बनाता गया कार्यकर्ता की रूपे राजनीती शुरू करने वाले तीरत का अभिभाजीत उत्तर प्रिदेश और उसके बाद उत्राखन की राजनीती में विशेश तकल रहा जन्तत पौडी के कलजी खाल ब्लॉक के सीरु गाउ के मुले निवासी तीरत रावत का राजनीतीक सफर बहुत संगश पोड रहा है कलम सिंग रावत की छोटे बेटे तीरत ने गड़वाल विश्रु द्याले के बिडला परिसर श्री नगर से चात्र राजनीती शुरू की थी वश 1992 में वह सबसे पहले अखिर भारतिये विध्यारती परिशित की ओर से बिडला परिसर श्री नगर के चात्र संग अध्यक्ष पत का चुनाव लड़े और जीते भी इसकी बाद वे प्रदेश संगतन मंत्री, भाजी उमों में प्रदेश उपातियक्ष और राश्टी कारी कारनी सदसे भी रहे वश 1997 में वे उत्तर प्रदेश विधान परिशर सदसे के सदसे निर्वाचित हुए प्रथक राजी उत्रखंड का गठर होने पर वर्ष 2000 में राजी की अंत्रिम सरकार में तीरस सिंग रावत उत्रखंड के पहले शिक्ष मंत्री बने बात करें अगर 2007 में तो भाजपा प्रदेश महामंत्री प्रदेश सदसरता प्रमुक आपदा प्रबंदन सलाकार समिती के अध्यक्ष भी चुने गए थे बात करें 2014 के लोकसबद चुनाओं में तो उत्रखंड की पाचो लोकसबद सीटे बाजपा के चोली में गई थे लोग सबर चुनाओ 2019 में पार्टी में तीरत को गड़वाल सीट से प्रतैशी बनाया था और हिमाचल प्रदेश के प्रभारी कत दायतु में भी सौपा था उन्होंने अपनी जीत के लिए हिमाचल प्रदेश की चारों सीटे जीत कर पार्टी में खुद के कत को और वजबूत किया था तो ये था सफर तीरत सिंग रावत का एक काव की पक्टिंडी से निकल कर प्रदेश का मुख्य मंत्री बनने तक का सफर नई दिली से परविनर्शी राष्ट ने उसने अक्रा के लिए